चंपावत उपचुनाव के लिए चुनाव आयोग ने तैयारियां पूरी कर ली है। इसके तहत 31 मई को उपचुनाव है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी सौजन्य का कहना है कि चुनाव की तैयारियां पूरी हो चुकी है। सभी बूथों के लिए वीवीपैट वाली ईवीएम की व्यवस्था भी की गई है। जानकारी के अनुसार करीब 40 प्रतिशत बूथों पर मतदान की लाइव स्ट्रीमिंग होगी, जिसे राज्य और केंद्र में बैठे चुनाव आयोग के अधिकारी देख सकेंगे। आपात स्थिति के लिए अतिरिक्त ईवीएम भी रिजर्व में रखी जा रही है। मतदान में सभी हिस्सा ले, इसके लिए लोगों को जागरूक किया जा रहा है। साथ ही आपको बता दें कि मुख्यमंत्री pushkar singh dhami की पत्नी गीता धामी ने बनबसा के एसटी बहुल बमनपुरी गांव के ग्रामीणों से संवाद किया। उन्होंने क्षेत्र के विकास का आश्वासन देते हुए सीएम के पक्ष में मतदान करने की अपील की। उपचुनाव में भाजपा ने मुख्यमंत्री को जिताने के लिए सारी ताकतें झोंक दी हैं। राज्य के मंत्रियों सहित विधायकों ने प्रचार के लिए जिले में डेरा डाल रखा है। सुबह से लेकर शाम तक नगर सहित ग्रामीण इलाकों में कार्यकर्ताओं की टोलियां घर घर जाकर संपर्क कर रही है। वहीं पूर्व विधायक कैलाश गहतोड़ी, पूर्व जिलाध्यक्ष हेमा जोशी सहित कई नेताओं ने कहा कि मुख्यमंत्री धामी के क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करने से इलाके के विकास में तेजी आएगी। वहीं बात करें कांग्रेस की तो टनकपुर में कांग्रेस ने गुरुवार को ताकत झोंक दी। प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा ने बैठक ले कार्यकर्ताओं में जोश भरा। कहा कि भाजपा सरकार ने महंगाई और बेरोजगारी से लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है। माहरा ने कहा कि पूर्व जिला अध्यक्ष निर्मला गहतोड़ी को टिकट देकर पार्टी ने महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा दिया है।